Good morning, class 2. Okay, uh, we have already completed our two chapters 8 and 9. आज हम अपना टेंथ चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है मनी। मनी तो सबको पता है क्या होता है। मनी होते हैं पैसे, ठीक है, रुपए पैसे। और रुपए पैसे हमारे पास किस फॉर्म में होते हैं? हमारे पास रुपीस के कॉइन्स होते हैं। वन रुपी कॉइन होता है, फाइव रुपी कॉइन होता है, टेन रुपी कॉइन होता है। फिर हमारे पास इनके नोट होते हैं, five rupee note, ten rupee note, twenty rupee note, fifty rupees note होता है, हंड्रेड रुपीज़ होता है, फाइव हंड्रेड होता है और टू थाउजेंड होता है। ओके, तो ये सारे हमारे नोट्स होते हैं। अब हम इनको पहचानते कैसे हैं? आपको करेंसी पता है कौन सी कैसी होती है? तो जो कॉइन्स होते हैं वो कॉइन्स होते हैं फोर टाइप्स के, ठीक है। एक होता है वन रुपी कॉइन जिसके ऊपर वन लिखा होता है, तो ये कितना होता है? ये होता है वन रुपी। ओके, एक टू रुपी कॉइन होता है जिसके ऊपर टू लिखा होता है, वो होते हैं आपके टू रुपीज। एक छोटा सा मोटा सा कॉइन होता है फाइव रुपीज का, तो उसके ऊपर फाइव लिखा होता है, ये होता है फाइव रुपीज। और एक ऐसा दो कलर में कॉइन होता है, अंदर से तो वो सिल्वर का होता है और बाहर से गोल्डनिश होता है, तो वो होता है टेन रुपी, उसके ऊपर टेन लिखा होता है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो नोट होते हैं वो बहुत तरीके के नोट होते हैं। These are like eight type of notes we have, आठ तरीके के नोट हैं। एक फाइव रुपीज़ नोट होता है, उसके ऊपर लिखा होता है फाइव, तो हर नोट पे या कॉइन पे आपको नंबर दिखेगा, वो उसकी वैल्यू होती है रुपीज़ में। ओके, जैसे यहाँ पे देखो टेन लिखा हुआ है, तो ये होगा आपका टेन रुपीज़ नोट। यहाँ पे बीच में देखो इतना बड़ा ट्वेंटी लिखा हुआ है, तो ये है आपका ट्वेंटी रुपीज़ नोट। यहाँ पे देखिए फिफ्टी रुपीज़ में यहाँ फिफ्टी लिखा हुआ है, रुपीज़ फिफ्टी, तो यहाँ पे ये हो गया फिफ्टी रुपी नोट। यहाँ पे देखो हंड्रेड लिखा हुआ है, तो ये आपका हो गया हंड्रेड रुपीज़ नोट। यहाँ पे टू हंड्रेड लिखा हुआ है, तो ये है टू हंड्रेड रुपीज़ नोट। यहाँ पे आपका फाइव हंड्रेड है, तो ये आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़ नोट। और यहाँ पे देखो टू थाउजेंड लिखा हुआ है, जो पिंक कलर का नोट होता है, सबसे बड़ा नोट, ये हो गया आपका टू थाउजेंड रुपीज़ का नोट। तो ये हमारे सारे जो करेंसी जो हमारी हम यूज़ करते हैं नोट्स में और कॉइन्स में, ये है सारी करेंसी जो हम यूज़ करते हैं। अब इसी बेस पे आपको क्या करना है, पहले तो आपको करेंसीज अच्छी तरह पहचानना सीखना है कि कौन सा नोट की वैल्यू कितनी है और कौन से सिक्के की वैल्यू कितनी है। अकॉर्डिंगली हम अपनी एक्सरसाइज करेंगे इसके बेस पे, विच इज टेन ए। अब टेन ए में क्या है, आपको जैसे बॉक्सेस दे रखे हैं और उसके अंदर आपको वैल्यूज पूछे, जैसे कि हम ये करते हैं, ठीक है। इस बॉक्स में आपको अलग-अलग नोट दिए हुए हैं और अलग-अलग कॉइन्स दिए हुए हैं। आपको इन सबको टोटल करके बताना है कि ये एक्चुअली इसकी टोटल कितने रुपीस हैं इस बॉक्स में। तो आप देखो ध्यान से, यहाँ पे देखो टेन रुपी का नोट है, और यहाँ पे टेन रुपी का एक और नोट है और यहाँ पे टेन रुपी का एक और नोट है। उसके अलावा यहाँ पे टू रुपीज़ का एक कॉइन है, टू रुपीज़ का एक कॉइन है और वन वन रुपी के थ्री कॉइन्स हैं। तो ये टोटल कितने हो जाते हैं? तो आपको क्या करना है, इन सबका टोटल करना है। टेन रुपीज़ को का नोट प्लस उसमें टेन रुपीज़ और जोड़े तो कितने हो गए, ट्वेंटी रुपीज़ हो गए। फिर उसमें हमने टेन रुपीज़ और जोड़ दिए तो कितने हो गए, थर्टी रुपीज़ हो गए। फिर थर्टी रुपीज़ में टू रुपीज़ का कॉइन जोड़ा थर्टी टू, फिर टू रुपीज़ जोड़े तो थर्टी फोर, फिर वन रुपी जोड़ा तो थर्टी फाइव, फिर वन रुपी जोड़ा तो थर्टी सिक्स और फिर वन रुपी जोड़ा तो थर्टी सेवन। तो ये टोटल मिला के कितने हुए, ये हो गए थर्टी सेवन रुपीज़। इसी तरह आपको इसमें सारे बॉक्सेस में अलग-अलग नोट, अलग-अलग कॉइन्स हैं, उन सबको आपको टोटल करके यहाँ पे उसकी वैल्यू लिखनी है कि ये टोटल कितने रुपीस हो गए। ओके, इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर टू में भी आपको यही करना है। क्वेश्चन नंबर टू में what you have to do, हर एक बॉक्स में अगेन आपको नोट्स एंड कॉइन्स दिए हुए हैं, आपको उनका टोटल करना है। जैसे कि यहाँ पे, जैसे ये वाला लेते हैं बॉक्स, इसमें हम पत-, पता करते हैं कि इसमें कितनी करेंसी है टोटल। तो यहाँ पे देखो हंड्रेड रुपी का नोट है और ट्वेंटी रुपी का नोट है और एक फाइव रुपीज़ का नोट है। तो इनको टोटल करें, हंड्रेड प्लस ट्वेंटी कितना हुआ, one hundred and twenty, one hundred and twenty और फाइव में जोड़ दे तो कितना हो जाता है टोटल वन ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे आपको अलग-अलग चीज़ें दी हुई हैं जिसके आगे उनके रुपीज़ लिखे हुए हैं, तो आपको मैच करना है। तो यहाँ पे हमने टोटल कितना देखा था, ये 125 हुआ, तो यहाँ पे देखो 125 कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरीके से आपको इसको मैच करना है। ओके, सो आपका आज का असाइनमेंट जो है वो ये है कि you have to do, ये आपको पहले तो ये करेंसीज आपको पहचाननी है, आपको इसकी करेंसीज लिखनी है क्या क्या है, फिर आपको यहाँ पे टोटल करके बॉक्सेस में आपको अपने आंसर्स लिखने हैं और यहाँ पे मैच the following करना है। ठीक है, question number two. So you have to do only ten A का आपको क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू करके भेजना है आज। ओके, एंड कल एक्सरसाइज में हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री एंड उसके बाद कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं एक्सरसाइज टेन बी में हम वो करेंगे। ठीक है, तो आज आप क्या करेंगे, आज आप पेज नंबर 132, 133 एंड 134 पे जो एक्सरसाइज है वो आप करके मुझे सेंड करेंगे। Okay class, so once you send this, उसके बाद हम आगे इसकी कैलकुलेटिव, uh, करेंसी को कैलकुलेट करके हम, uh, सीखेंगे कि करेंसीज को प्लस करके कैलकुलेट कैसे किया जाता है। Okay, okay class, thank you.